Hi hello everyone, I am Vishal Joshi, आपके बारे vj sir. और आज का जो इम्पोर्टेंट है वो है टॉपिक जिसका नाम है केमिस्ट्री ओलंपियाड की स्टेजेस क्या होती हैं। तो दोस्तों मैं आपको बिना किसी टाइम किए सारी चीज़ें बताऊंगा, लेकिन हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, शेयर कर लो प्लीज़। तो केमिस्ट्री ओलंपियाड स्टेजेस फर्स्ट है, फेज जो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। देखो, national standard examination in chemistry NSEC, फिर होता है national Indian national chemistry olympiad जिसका नाम होता है INCHO, फिर होता है orientation cum selection camp of chemistry जिसका नाम होता है OSC, pre departure training camp होता है फॉर फिर INCHO PDT, फिर होता है participation of the international chemistry olympiad जिसका नाम होता है ICHO। ठीक है, यहाँ अगर हम बात करें तो 2022 में कुछ चेंज हुआ है, थोड़ा सा नोटिफाई करेंगे। टाइमिंग जो पहले हुआ करते थे वो होते थे 11 से 1, 2 घंटे का। अभी इन्होंने चेंज करके 11:30 से 1:30 कर दिया है। और केमिस्ट्री ओलंपियाड के अलावा भी संडे यानी कि 27 नवंबर को बहुत सारे टेस्ट है, जैसे 26 को 26/11/2022 को आपका, आपका होगा NSEA astronomy का होगा 2:30 से 4:30, 27 को संडे को NSEP physics olympiad का होगा 8:30 से लेकर के 10:30 तक। फिर 27 तारीख को जो हम N S E C, NSEC की बात कर रहे हैं वो होगा 11:30 से लेकर 1:30 बजे तक। और बायोलॉजी का भी इसी दिन होगा NSEB, वो होगा फिर 2:30 से 4:30। और इसी दिन NSEJS यानी कि जूनियर साइंस वालों का भी होगा 2:30 से 4:30। तो आज सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ नोटिफाई करने की ये है कि हमारा टाइम चेंज हो चुका है, जो कि पहले 11 से 1 होता था। तो 2022 वाले जो हैं 22 के अंदर भी देंगे, उनके लिए चेंज हुआ है, तो प्लीज़ ये ध्यान रखना क्योंकि इससे पहले वो 11 से 1 ही होता था। बात करें 2 घंटे का होगा टेस्ट पेपर सिलेबस की बात करें तो बिलो CBSE class twelfth होगा। लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों को होगा, आप जिसको रजिस्ट्रेशन आपने करा होगा। क्वेश्चन टाइप फिर चेंज हो गया, पहले ओनली सिंगल करेक्ट क्वेश्चन होते थे, 80 क्वेश्चन आते थे, सिंगल करेक्ट होते थे, 3 करेक्ट और -1 होता था, लेकिन अब चेंज करके इन्होंने कुछ नया दिया है। टाइप ऑफ क्यूरेशन, यहाँ पर ध्यान देना, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे जिसमें total number of single correct होंगे 60, और टोटल नंबर जो पहले था वो 240 का होता था। फिर से बोल रहा हूँ, पहले 240 का होता था। तो जितना भी आप गूगल पे, नेट पे या सर्च करेंगे तो आपको पुराना वाला दिखेगा क्योंकि वो अपडेटेड नहीं है। तो ऐसा ना हो कि गूगल पे देख के आप ये सोचो सर ने गलत बता दिया, नहीं, वो पुराना है, मैं आपको लेटेस्ट 2022 का दे रहा हूँ। तो अगर आपको क्रॉस चेक करना तो IPET की साइट पे जाके देखें, वहां से है सारी अपडेट आपके पास, लाइव इंफॉर्मेशन। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 60, 216 का होगा। स्कीम कैसी होगी, 48 सिंगल करेक्ट होंगे, 3 इंटू 1 यानी कि 3 प्लस और -1 हो जाएगा डिडक्ट, तो 144 का ही होगा।
बारह एमसीक्यू होंगे जिसमें से आपको क्रेडिट होगा सिक्स मार्क्स, यहाँ पर माइनस नहीं होगा, ठीक है। तो 144 प्लस 72 मिलके 216 का होगा। मिनिमम एडमिशन स्कोर, ये एम एस, एम ए एस क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको समझनी पड़ेगी। एम ए एस होता है to eligible the evolution of part two, a candidate must secure a score equal to और greater than a minimum admissible score, M A S, minimum admissible score होता है इन पार्ट वन। ये बहुत ज़रूरी होता है क्लियर करने के लिए जब आप, आप पार्ट टू पे जाओगे। फिर वो कह रहा है कि M S for a given subject will be fifty percent of the average of the top ten score in, ठीक है, that subject, round off to the nearest lower integer. Matrix index भी देख सकते हैं आप, एम आई ये होती है, there will be high score called to the merit index, highest score जो होगा आप associated with the each subject in Olympiad. The MI is the subject is defined as a 80% of average of the बोलो टॉप 10 स्कोर। यह 80% होता है इंडेक्स और वो होता है 50%, ठीक है। अब बात कर रहे हैं हम कि 80% of the average of the top 10 scorer in the that subject, round off to the nearest lower integer. All student with a score equal to or greater than the matrix index MI for the subject will automatically qualify for the evolution of part 2 in that subject. For example, if the average of top 10 score in the certain subject is 92, average score 92 का आ रहा है, then 80% of this 92 अगर सबका आ रहा है तो उसका 80% निकाल लिया उन्होंने तो 73 आ गया। Then the MI is the subject will be 73. All candidate with the score equal or above in that subject will automatically qualify. तो ये, ये, ये आपकी किस्मत कुछ इस बात पे भी डिपेंड करेगी कि आपसे बेस्ट कितने बच्चों ने किया, कितने ऐसे हैं जो आपसे बोलो आगे हैं। अगला देखो, प्रीवियस ईयर की कट ऑफ क्या गई। अगर हम बात करें NSEC 2018-19 में जो है वो एम ए एस यानी कि 50% of average of top 10 जो स्कोर थे उनका कितना गया, वो था 111। देख सकते हैं आप, धीरे धीरे घट रही है या बढ़ रही है, चेक करना पड़ेगा आपको। अवेयरनेस बढ़ने से चीज़ें बढ़ती हैं, जब भी अवेयरनेस बढ़ेगी चीज़ें बढ़ेंगी। तो देख सकते हैं आप 16-17 में जो है 93 हुआ करता था M S, 50% of average of top 10, ठीक है, उनका एवरेज निकाले जो भी टॉप 10 में थे, फिर 93, फिर 95, फिर 111। उधर आप देखो क्या हुआ, 150, फिर 155, फिर 177, यानी कि एम आई जो होगा वो क्या होगा, 80% of average of top 10 score. तो भैया कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो बहुत सिंपल है, student must meet the following qualifying requirement. पहला, must able to get an Indian passport, आपके पास इंडियन पासपोर्ट होना चाहिए।
Student must have been born between July 1 2001 and June 30 2006 inclusive. Clear? यानी कि ए जुलाई 1 2001 या जून 30 2006। They must have lived in study Indian science, ठीक है, इंडिया सिंस 30 2018, मतलब 2018 और उससे पहले के आप होने चाहिए यहाँ पर। और they must have attend Indian education system since November 30 2018। The class twelfth board examination must not have been pass, मतलब जरूरी नहीं कि पास हो 2021, मस्ट मतलब 2021, क्योंकि 22 में दे रहे हो तो जरूरी नहीं कि 21 में पास किया हुआ हो। They are not permitted to take any N S E J S 2022 test. फिर वो आपके 2022 का कोई भी इस तरह का टेस्ट नहीं दे सकते जूनियर साइंस ओलंपियाड का। एन एस ई जे एस मतलब junior science olympiad. They must not have started और plan to start studies at the university of equivalent institutional by the June 1 2021। 2021 में नहीं दे सकते आप कोई भी ऐसी यूनिवर्सिटी, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पर 2020-21 में आपके इस कट ऑफ क्या गई थी। देखो अंडमान निकोबार की बात करें, ए एन लिखा होता है वो, स्टेट कट ऑफ तो नहीं थी, शॉर्ट लिस्ट भी नहीं था। अगर हम बात करें 20-21 में तो 83 था, एम एस 52 था, ठीक है, फिजिक्स का। केमिस्ट्री की बात करें तो एम आई तो 90 था, एम एस 56 था, अभी शायद लिया मैंने, एम आई 78 था, एम एस 49 था। ग्रुप ए अगर हम बात करें तो एम आई था 83, M A S 51। Group B की बात करें तो एम आई 71 और एम एस 44 था, और 2022 में एम आई 74 था और एम एस 46 था। ये सारा चार्ट आपको देखना पड़ेगा, ठीक है, आप इसको देख लो एक बार। वैसे अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको दिखाई दे रही होगी कि आंध्र प्रदेश में, ठीक है, शॉर्ट लिस्ट कितने हुए थे, 23, और आसाम में सिर्फ एक, समझ रहे हो आप। तो अगर हाईएस्ट में बात करूँ तो आंध्र प्रदेश से थे, और लोएस्ट अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हो किससे, एक तो दमन दीव से थे, एक आसाम से दिख रहा है, और जम्मू कश्मीर से तो एक भी सेलेक्ट नहीं था, ठीक है। इसी तरह से बाकी स्टेट्स की भी बात हम कर सकते हैं। बात करते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन-कौन से होते हैं जो कि आपको पता होने चाहिए, जो आप पढ़कर जाएं। तो ये देखो, some basic concepts of chemistry की बात कर रहे हैं, तो स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स आपको पता होना चाहिए, classification of elements and periodicity in the properties, chemical bonding and molecular structure, states of matter होना चाहिए इसमें solid, liquid and gas, chemical thermodynamics पता होनी चाहिए। केमिकल थर्मोडायनेमिक्स हो गया, इक्विलिब्रियम हो गया, रेडॉक्स हो गया, hydrogen, S block, P block, organic chemistry में basic principle and techniques, hydrocarbon, environmental chemistry, ठीक है, ट्वेल्थ के चैप्टर्स में से सॉलिड स्टेट आना चाहिए, सॉल्यूशन आना चाहिए, इलेक्ट्रो आना चाहिए, kinetics, surface, general principle and process of isolation of element, P block, coordination, हेल्को haloalkane and haloarenes, alcohol, aldehyde, amines, biomolecule और बोलो केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ। कुल मिला के इलेवंथ और ट्वेल्थ के अंदर जो भी है एनसीईआरटी वो अच्छे से आनी चाहिए, तो ट्वेल्थ वालों के लिए थोड़ा आसान हो जाता है, इसलिए एग्जाम देना चाहिए आप लोगों को। ठीक है, फिर बात करते हैं exam pattern of NSEC 22। The Indian National Olympiad will be formed by the combination of the two first two levels of NSEC. Single stage. According to the IAPT, each test will consist of the single examination with the two sections that will be taken in one sitting. Part 1 NSE National Standard Examination, ठीक है, इसका 75 मिनट का होता है लगभग। Question type objective question to be answered in the OMR sheet, ठीक है। लेकिन सेकंड पार्ट होता है आईएनओ, वो होता है सब्जेक्टिव। हाँ है ना, बोलो। क्वेश्चन टाइप जो होगा वो standard, students are asked to write the detail answer. देखो ये जो है ना, मैं फिर से बोलूँगा कि जो टाइम पीरियड हो गया वो आपका ऐसे समझो आप, फर्स्ट लेवल का जो NSEC होगा वो दो घंटे का होगा, साढ़े ग्यारह से डेढ़, उसमें ऑब्जेक्टिव आएंगे जिसमें सिंगल करेक्ट भी होंगे और मल्टीपल भी होंगे। बाकी जब आप सेलेक्ट हो जाओगे तो सेकंड वाला जब आएगा तो सेकंड वाले में आपको जो है वो सब्जेक्टिव लिखना पड़ेगा, जैसे बोर्ड में लिखते हो डिटेल एक्सप्लेनेशन। उसके लिए मैं बताऊंगा, आपके बॉक्स बने होते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि रफ शीट मिलती है, हर एक क्वेश्चन के नीचे एक बॉक्स बना होता है, उस बॉक्स में अपना आंसर लिखना होता है उतने ही नंबर में। ठीक है, तो बात इंपॉर्टेंट आती है क्या कि कई जीत बाकी है, कई हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। यहां से चल, यहां से चले हैं नई मंजिल के लिए, यह तो एक पन्ना था, अभी पूरी किताब बाकी है। तो दोस्तों आप ये इंपॉर्टेंट चीज़ें समझो कि अभी आपके लाइफ की पूरी किताब बाकी है, अभी तो सिर्फ एक पन्ना खुला था यहाँ से, तो अभी पूरी किताब बाकी है। तो आपको अपने जीवन के अंदर अपनी पूरी किताब पढ़नी है, इसलिए हिम्मत नहीं हारनी है, लगे रहना है, बने रहना है, लड़ना है, भिड़ना है और जीतना है। इसी के साथ बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं आपको, आपके परिवार को और आपके एग्जाम को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। अच्छा करके आना और फोड़ के आना, ठीक है।